दोस्तों नमस्ते, मैं इंजीनियर पीसी सर घोसराना वाले आपके लिए लेके आ गया हूँ ओम के नियम के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। ओम के नियम के अनुसार सत्य कथन है। ओम के नियम के अनुसार सत्य कथन क्या है दोस्तों? तो अपन इसमें देखेंगे ओम के नियम के अनुसार सत्य कथन क्या हो जाएगा, आर बराबर वी बटे आई, तो सी उत्तर हो जाएगा पहले के दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है, ओम का नियम नहीं है। ओम का नियम नहीं है बी समानुपाती आई, या आई समानुपाती वी, या वी समानुपाती आर, या आर बराबर आई बटे वी, तो इसमें डी आ जाएगा दोस्तों। दूसरे क्वेश्चन में क्या आ जाएगा आंसर, डी आ जाएगा। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, नियम लागू नहीं होता। ओम का नियम लागू नहीं होता, ओम है इसमें, ओम मिसप्रिंट हो गया। ओम का नियम लागू नहीं होता एसी पर, बी में है डीसी पर, सी में है चालक पर, और डी में है अर्धचालक पर। देखो दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है, ओम का नियम लागू नहीं होता एसी पर, डीसी पर, चालक पर, अर्धचालक पर, तो दोस्तों इसमें डी आ जाएगा अर्धचालक पर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ओम का नियम लागू होता है, तो ओम का नियम लागू होता है अर्धचालक पर, नहीं होता अर्धचालक पर, तो दोस्तों वैक्यूम ट्यूब पर भी नहीं होता, निर्वात ट्यूब पर। तीसरा है कार्बन प्रतिरोध, चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं, तो दोस्तों इसमें कार्बन प्रतिरोध आ जाएगा। कार्बन का ऋणात्मक ताप गुणांक होता है और जीरो ताप गुणांक वस्तु पर भी लगता है और कार्बन पर भी ही लग जाएगा। कई बुकों में नहीं लग रहा है, ऐसे भी माना है कार्बन पर नहीं लगता, तो उस स्थिति में उपरोक्त में से कोई नहीं आएगा दोस्तों। पांचों क्वेश्चन की बात करें, ओम के नियम की शर्त है, तो ओम के नियम की शर्त आई समानुपाती वोल्टता, मतलब करंट वोल्टता के समानुपाती होता है, प्रतिरोध तार बाउंड प्रकार का होना चाहिए, सभी या स्थिर तापमान। तो दोस्तों स्थिर तापमान ओम के नियम की शर्त है, क्योंकि परिभाषा में लिखा हुआ है भौतिक अवस्था स्थिर कर दें अर्थात तापमान स्थिर कर दें तो सिरों के मध्य विभवांतर भी उसमें बहने वाली धारा आई का समानुपाती होता है। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, ओम का नियम लागू नहीं होता अर्धचालक डीसी परिपथ छोटे रजिस्टर उच्च करंट, तो इसमें ए आ जाएगा दोस्तों। छठे क्वेश्चन में अर्धचालक पर ओम का नियम लागू नहीं होता। सातवां क्वेश्चन है, ओम का नियम लागू होता है electrolyte, arc lamp, insulator, current, तो दोस्तों इलेक्ट्रोलाइट पे नहीं होता, आर्क लैंप पे नहीं होता, इंसुलेटर पे नहीं होता, केवल करंट पे लागू होएगा ओम का नियम, तो इसमें सातवें में डी आ जाएगा। करंट मतलब कोई भी परिपथ जिसमें से करंट बह रहा हो उसमें लागू हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, ओम का नियम लागू नहीं होता wire wound resistor, thin film resistor, उच्च वोल्टेज, एससीआर, तो आठवें क्वेश्चन में डी आ जाएगा दोस्तों। SCR silicon control rectifier होता है, ये ये एक अर्धचालक युक्ति है, इस पर ओम का नियम नहीं लगता है एससीआर पर। नवा क्वेश्चन है दोस्तों, ओम का नियम लागू होता है ओम का नियम लागू होता है परिशोधक, परिशोधक दोस्तों रेक्टिफायर दृष्टकारी से कहते हैं। ओम का नियम लागू होता है परिशोधक, ट्रायक, कोबाल्ट और डायक। तो कोबाल्ट पर लगेगा दोस्तों ओम का नियम, डायक, ट्रायक, परिशोधक तीनों अर्धचालक युक्ति हैं, इन पे नहीं लगेगा। दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, ओम के नियम अनुसार असत्य कथन है। वी समानुपाती आई, ए में, बी में आई समानुपाती वी, सी में वी बराबर आई आर, डी डी में आई बराबर वी आर. तो डी असत्य कथन है दोस्तों, आई बराबर वी आर नहीं होता, बाकी तीनों सत्य हैं। ग्यारहवा क्वेश्चन है दोस्तों, जब ताप नियत हो, जब ताप अपना कैसा हो, नियत हो, स्थिर हो, तो बंद डीसी परिपथ में वोल्टता धारा का अनुपात क्या रहता है? स्थिर रहता है दोस्तों। इसमें ए आ जाएगा ग्यारहवें में, बंद डीसी परिपथ में वी बटे आई का अनुपात, वी बटे आई का रेशो अर्थात वोल्टता धारा का अनुपात जब ताप नियत रहता है तो हमेशा स्थिर रहता है बंद डीसी परिपथ में। बारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, पाँच किलो ओम के प्रतिरोध के सिरों के मध्य विभवांतर बारह वोल्ट हो तो प्रतिरोध में से प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करो। तो धारा आई बराबर वी बटे आर हो जाएगा दोस्तों। बारह वोल्ट में जब पाँच किलो ओम का भाग देंगे, पाँच किलो का मतलब तीन जीरो, तो बारह में पाँच हज़ार ओम का भाग देंगे दोस्तों तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो चौबीस एम्पियर आएगा। जीरो पॉइंट जीरो जीरो चौबीस जो डी ऑप्शन में है ये आएगा दोस्तों, परंतु ये एम्पियर में आएगा और उत्तर दे रखे हैं मिली एम्पियर में। तो दोस्तों जब <clears throat> मिली एम्पियर को एम्पियर में अपन बदलेंगे दोस्तों, तो मिली एम्पियर को मिली एम्पियर में बदलते हैं दोस्तों, तो दस की घात माइनस तीन से गुणा कर देंगे और दस की घात माइनस तीन से गुणा कर देंगे तो दो पॉइंट चार मिली एम्पियर आ जाएगा दोस्तों। क्या आ जाएगा इस स्थिति में? दो पॉइंट चार मिली एम्पियर आ जाएगा दोस्तों। क्या आ जाएगा? दो पॉइंट चार मिली एम्पियर आंसर आ जाएगा अपना। <clears throat> तेरहवें क्वेश्चन की बात करें, लैंप 200 वोल्ट, लैंप 200 वोल्ट सप्लाई पर चार मिली एम्पियर धारा ले रहा है। कोई लैंप है जो 200 वोल्ट सप्लाई पर चार मिली एम्पियर धारा ले रहा है तो लैंप का प्रतिरोध होगा। तो आर बराबर दोस्तों वी बटे आई हो जाएगा। वी कितना है अपना 200, आई है चार और मिली एम्पियर में है तो 10 की घात माइनस तीन कर देंगे तो तीन जीरो ऊपर लग जाएँगी, 200 के आगे तीन जीरो और लग जाएँगी तो इकाई ढाई सैकड़ों हज़ार दस लाख दो लाख में चार का भाग देंगे दोस्तों अपन तो <clears throat> अपना पचास किलो ओम आ जाएगा। चार पंजो बीस, तो अपना क्या आ जाएगा पचास किलो ओम आंसर आ जाएगा तेरहवें का दोस्तों। चौदहवा है ओमीय डिवाइसों का, ओमीय डिवाइसों का वी आई ग्राफ होता है लीनियर। वी आई ग्राफ कैसा होता है दोस्तों? रेखिक होता है। ओमीय डिवाइसों का वी आई ग्राफ रेखिक होता है ना, ना तो ये उत्तर आ जाएगा चौदहवें का दोस्तों। पंद्रहवा क्वेश्चन है, सौ ओम की रिले को चलाने के लिए पचास मिली एम्पियर धारा की आवश्यकता है। पंद्रहवा क्वेश्चन है दोस्तों, सौ ओम की रिले को चलाने के लिए पचास मिली एम्पियर धारा की आवश्यकता होती है। यदि इसे चार वोल्ट सप्लाई से संयोजित किया जाए तो रिले कार्य करेगी या नहीं करेगी? तो <clears throat> सबसे पहले तो अपन इसमें करंट निकालेंगे तो I बराबर वी अपॉन आर होता है दोस्तों। V का मान चार है, आर का मान सौ है, तो चार में सौ का भाग देंगे तो जीरो पॉइंट पच्चीस एम्पियर आएगा। क्या आएगा? जीरो पॉइंट पच्चीस एम्पियर। सौ में जब <clears throat> चार में सौ का भाग देते हैं तो क्या आता है? पॉइंट लगा देंगे चालीस हो जाएगा, फिर एक जीरो और लगा देंगे चार सौ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों Zero point zero two five ampere. क्या आएगा? Zero point two five ampere आएगा। अर्थात मिली एम्पियर में बात करें तो पच्चीस मिली एम्पियर आएगा दोस्तों। जबकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि रिले को चलाने के लिए कितना करंट चाहिए? पचास मिली एम्पियर। और इसमें अपन करंट निकाल रहे हैं आई बराबर वी अपॉन आर से चार बटे सौ ओम करके, तो अपना पच्चीस मिली एम्पियर आ रहा है दोस्तों। तो ये रिले कार्य नहीं करेगी। क्या होगा? कार्य नहीं करेगी या स्पार्किंग होगी। अब अपन कम करंट देंगे तो रिले कार्य करेगी तो क्या होगी? स्पार्किंग होगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों में अगर स्पार्किंग होगी ऑप्शन आए तो स्पार्किंग होगी करेंगे पहले, नहीं तो कार्य नहीं करेगी, ये करेंगे दोस्तों। सोलहवां क्वेश्चन है दोस्तों, ओम का नियम अनुपयुक्त है। ओम का नियम अनुपयुक्त है मतलब किस पर नहीं लगता? डीसी सर्किट में लगता है, उच्च करंट परिपथ में भी लगता है, निम्न धारा परिपथ में भी लगता है, अचालकों पर ओम का नियम नहीं लगता। तो सोलहवें में डी आ जाएगा दोस्तों। सत्रहवें क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, सत्रहवां क्वेश्चन है, बारह वोल्ट की बैटरी से धारा को बारह मिली एम्पियर तक, बारह वोल्ट की बैटरी है उससे धारा को बारह मिली एम्पियर तक सीमित करने हेतु कितने ओम के प्रतिरोध की आवश्यकता होगी? तो दोस्तों सत्रहवें सवाल में भी आर पूछ रहा है, तो आर बराबर क्या होता है? वी अपॉन आई दोस्तों, वी कितना है अपना बारह और आई कितना है बारह मिली एम्पियर है दोस्तों। तो बारह इंटू दस की घात माइनस तीन, तो दस की घात माइनस तीन अर्थात ऊपर बारह के तीन जीरो और बढ़ जाएँगी, अर्थात बारह हज़ार बटे बारह, तो क्या आ गया एक हज़ार ओम। तो इसका उत्तर एक हज़ार किलो ओम आ जाएगा, ये एक हज़ार ओम आ जाएगा, तो किलो ओम में उत्तर है तो सी आ जाएगा दोस्तों सत्रहवें का। अठारहवें क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यदि कोई परिपथ चौबीस वोल्ट से प्रचालित है, कोई परिपथ है दोस्तों वो चौबीस वोल्ट की सप्लाई से चल रहा है या प्रचालित है, और उसमें संयोजित कोई अमीटर, उसमें एक अमीटर जोड़ा गया है जिसकी रीडिंग क्या है दस मिली एम्पियर है, परंतु कुछ समय बाद अमीटर की धारा घटकर पाँच मिली एम्पियर रह जाती है। कुछ समय बाद अमीटर की रीडिंग क्या रह जाती है, पाँच मिली एम्पियर रह जाती है, तो सप्लाई वोल्टता के मान में कितना परिवर्तन होगा? अर्थात इस क्वेश्चन में दोस्तों ये कहने चाह रहा है कि जब 24 वोल्ट की सप्लाई से परिपथ जुड़ा है तो दस एम, दस मिली एम्पियर एमीटर रीडिंग दे रहा है, थोड़ी देर बाद अमीटर रीडिंग पाँच मिली एम्पियर देने लग गए, तो उस समय वोल्टेज भी घटा है कि नहीं घटा है, या बढ़ा है घटा है कि वही रहेगा, क्या होगा? तो इस स्थिति में दोस्तों अपन <clears throat> अपन वी निकाल लेंगे, वी बराबर क्या है आई इंटू आर. तो अपन को आर पता है नहीं दोस्तों, इस क्वेश्चन में <clears throat> अपन को आर पता नहीं है। ये पूछ रहा है सप्लाई वोल्टता के मान में कितना परिवर्तन होगा। हाँ दोस्तों सीधी सी बात है, देखो वोल्टता कितनी है चौबीस वोल्ट, और इसमें संयोजित एमीटर कितना है दस मिली एम्पियर रीडिंग दे रहा है, बाद में कितनी दे रहा है पाँच, अर्थात करंट आधा हो गया। पहले करंट क्या था दस मिली एम्पियर, बाद में करंट क्या हो गया पाँच मिली एम्पियर, अर्थात करंट आधा हो गया। तो ओम का नियम ये कहता है दोस्तों कि V समानुपाती I, अर्थात आप करंट में चेंज करोगे तो वोल्टेज में चेंज होगा, और वोल्टेज में चेंज करोगे तो करंट में चेंज होगा, और कितना चेंज होगा उतना ही बदलाव होगा जितना करंट में हुआ है। और वोल्टेज में चेंज हो रहा है तो करंट में उतना ही बदलाव होगा जितना वोल्टेज में हुआ है। तो इसमें करंट क्या हो गया दोस्तों, आधा हो गया, तो वोल्टेज भी क्या हो जाएगा, आधा। तो बारह वोल्ट की कमी होगी। अठारहवें में ये उत्तर आ जाएगा दोस्तों, क्या होगी, बारह वोल्ट की कमी होगी। अब बात करें उन्नीसवें क्वेश्चन की दोस्तों, तो उन्नीसवां क्वेश्चन है 240 वोल्ट का लैंप, 240 वोल्ट का लैंप एक रियोस्टेट से कंट्रोल है। 240 वोल्ट का लैंप है दोस्तों, 240 वोल्ट का लैंप एक रियोस्टेट, रियोस्टेट होता है धारा नियंत्रक से कंट्रोल किया गया है 240 वोल्ट का लैंप। यदि परिपथ में तीन एम्पियर का फ्यूज लगे हो, परिपथ में क्या लगा रखा है, एक रक्षित फ्यूज लगा रखा है तीन एम्पियर का, तो रियोस्टेट की सेटिंग किस मान पर होगी, तो रियोस्टेट की सेटिंग कहाँ पे करें, अर्थात कुल मिला के धारा नियंत्रक क्या है, एक प्रतिरोध है, तो ये प्रतिरोध ही पूछना चाह रहा है दोस्तों। फ्यूज कितने का है, तीन एम्पियर का, तो ये प्रतिरोध का मान पूछ रहा है, तो आर बराबर होता है वी अपॉन आई दोस्तों। तो वी कितना है अपना 240 वोल्ट, आई कितना है तीन एम्पियर, तो तीन आठ चौबीस, अस्सी ओम, अस्सी ओम। तो इसकी सेटिंग कितने पे करेंगे, रियोस्टेट की सेटिंग 80 ओम पे करेंगे, जब जाके अपना वो लैंप है <clears throat> जो उस रियोस्टेट से कंट्रोल होगा। तो ये यही पूछ रहा है रियोस्टेट की सेटिंग किस मान पे करेंगे, 80 ओम पे करेंगे। अपन को आर निकालना है तो आर बराबर वी अपॉन आई, दो सौ, वी दो सौ चालीस है, आई तीन एम्पियर है, तो 240 में तीन का भाग देंगे तो 80 ओम आ जाएगा दोस्तों। तो उन्नीसवें का उत्तर सी ही होगा दोस्तों, 80 ओम। बीसवें क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, ओम के नियम अनुसार न्यूनतम करंट प्रवाहित होगी कौन से ए बी सी डी में से किसमें न्यूनतम करंट प्रवाहित होगी दोस्तों। तो ये ध्यान रखने योग्य बात है दोस्तों, क्योंकि आई बराबर क्या होता है, वी अपॉन आर, अर्थात जिसमें सप्लाई वोल्टेज स्रोत तो इसमें दिया नहीं है, अर्थात समान होगा दोस्तों, तो जिसमें प्रतिरोध ज़्यादा होगा उसमें कम करंट प्रवाहित होगी दोस्तों। तो जैसे ओम के नियम अनुसार न्यूनतम करंट किसमें प्रवाहित होगी, 25 ओम के प्रतिरोध में। सबसे बड़ा क्या है 25, उसके बाद 18, 10 ओम, 5 ओम है, तो न्यूनतम करंट 25 ओम के प्रतिरोध से प्रवाहित होगी दोस्तों इस क्वेश्चन के अनुसार। धन्यवाद छात्रों, दोस्तों धन्यवाद। इंजीनियर पीसी घोसराना सर आपका हार्दिक वेलकम करता है। Thank you very very thank you. इसी प्रकार पढ़ते रहो। कल हम प्रतिरोध के 20 क्वेश्चन लेके आएंगे आपके लिए। थैंक यू, धन्यवाद।